Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 1 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको इसकी PDF मिल जाएगी। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो घंटी बटन होगा उसे दबा लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं वो मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। तो देखिए क्वेश्चन था लास्ट वीडियो का, council the challenge of the Modi Jaitley economic पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर था आपका अरविंद सुब्रमण्य के द्वारा ही ये पुस्तक लिखी गई है, जिसका नाम है council the challenge of the Modi and Jaitley economic. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। देखिए पहला क्वेश्चन आज का, हाल ही हिकिकोमोरी काफ़ी चर्चा में रहा है, इसके संबंध में कौन सा सही है, कौन सा तथ्य सही है, ऑप्शन सही है? तो यह एक जापानी परंपरा है, रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही है, तो इसलिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाती है। ठीक है, हिकिकोमोरी यानी कि जापान की एक परंपरा है और इसके अंदर जो जापानी व्यक्ति है कोई भी, वो किसी भी मतलब कि कोई भी व्यक्ति होता है जापान का, वो पूरे समाज से अलग होकर एकांत में जाकर अपनी लाइफ जीना शुरू कर देता है और उसी परंपरा को यहाँ पे नाम दिया गया है हिकिकोमोरी। ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। जापान की बात की हमने तो कैपिटल जो है जापान की वो है टोक्यो। ठीक है, टोक्यो कैपिटल है और जो करेंसी है वो है जापानी येन यहाँ की करेंसी है। ठीक है, ये दोनों चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द थर्ड पिलर पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसके लेखक हैं जो यहाँ पे रघुराम राजन है, इन्हीं के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है द थर्ड पिलर। ठीक है, तीसरा पिलर। देखिए रघुराम राजन के बारे में नाम सुनते ही आपको काफ़ी ज़्यादा जो है इनके बारे में पता चल गया होगा। ये आरबीआई के तेईसवें गवर्नर रह चुके हैं। ठीक है, ये पूछ लिया जाता है एग्जाम में कौन से नंबर के गवर्नर थे, तेईसवें नंबर के रिजर्व बैंक के गवर्नर थे। और पुस्तक की मैं बात करता हूँ तो इस पुस्तक के अंदर देश की जो आर्थिक सामाजिक स्थिति का जो प्रभाव है वो राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ता है, जो देश की आर्थिक और सामाजिक स्थिति है उसका, ठीक है, राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ता है उसी के बारे में इस पुस्तक में लिखा है इन्होंने। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद में देखिए वर्तमान, देखिए आरबीआई की मैंने बात की है तो आप वर्तमान गवर्नर जरूर ध्यान रख लीजिएगा, अगर आपको नहीं है ध्यान तो शक्तिकांत दास है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर, हाल ही खबरों में रहा फा आउट के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? यहाँ हम बात कर रहे हैं फा आउट क्या है, ठीक है। तो देखिए ये शरीर में दर्द के लिए उत्तरदायी एक जीन है, उसी को नाम दिया गया है फा आउट। यानी कि इससे हमारे जो बॉडी के अंदर है वो पेन का पता चलता है, जो दर्द होता है उसका पता चलता है और दर्द के लिए जिम्मेदार होता है। अगर ये जीन अनुपलब्ध होगा हमारी बॉडी के अंदर तो ये जो है हमारी बॉडी के अंदर पेन का हमें एहसास नहीं होगा दर्द का, ठीक है। तो उसी के लिए उत्तरदायी होता है फा आउट। हाल ही वैज्ञानिकों ने एक लेडीज़ के अंदर इसकी अनुपस्थिति पाई है। एक शोध का किया गया था अभी रिसेंटली, उस शोध के अंदर एक सत्तर साल की महिला के अंदर ये जीन अनुपस्थित था और आज तक मतलब कि जब से वो मतलब कि जन्म लिया उसने और जब जब से लेकर आज तक सत्तर साल की उम्र तक उसको कभी दर्द का एहसास नहीं हुआ कि दर्द क्या होता है। तो इसी पर शोध किया था और उसमें पाया गया कि उस महिला के अंदर जो यहाँ पे फा आउट जीन है वो अनुपलब्ध था, इसी वजह से उसको दर्द का मालूम नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है साइंस के लिए। दर्द के लिए उत्तरदायी जीन का है उसका क्या नाम है, फा आउट है, इसको नाम दिया गया है, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट देख लेते हैं। इस समय चल रहे ठकुरानी जतरा और डंडा नट नामक वार्षिक पर्व का संबंध किस राज्य से है? सही आंसर होगा उड़ीसा। देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों पर्व उड़ीसा से संबंधित है, उड़ीसा में मनाए जाते हैं। ठकुरानी जतरा और डंडा नट ये यहाँ के जो है लोक पर्व है जो हाल ही में वर्तमान में मनाए जा रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उड़ीसा की बात की है तो यहाँ के सीएम है नवीन पटनायक। नवीन पटनायक यहाँ के सीएम हैं और जो गवर्नर हैं वो है गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर है, ठीक है। उसके बाद में कैपिटल भी आप ध्यान रख सकते हैं, भुवनेश्वर यहाँ की उड़ीसा की कैपिटल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिताची पेमेंट्स के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर होगा रुस्तम ईरानी हिताची पेमेंट्स के नए प्रबंधक निदेशक यानी कि एमडी नियुक्त किए गए हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है। देखिए यहाँ पे हिताची पेमेंट्स क्या है, हिताची पेमेंट्स के बारे में आपने वैसे सुना होगा, ये एक मल्टी ब्रांड कंपनी है जो विभिन्न ब्रांड्स जो है निकालती है और ये जापान की कंपनी है, वैसे मूलतः ये जापान की कंपनी है, ठीक है। तो ये मतलब कि यहाँ पे इसका जो ब्रांड है पेमेंट्स वाला जो गेटवे है, पेमेंट्स गेटवे, उसी के लिए इनको जो है रुस्तम ईरानी को यहाँ पे एमडी नियुक्त किया गया है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट जैसे कि मैंने बताया मल्टी ब्रांड्स जो है ये कंपनी है जिसमें इसके इलेक्ट्रॉनिक जो एयर कंडीशनर वगैरह हैं वो भी आते हैं, ठीक है। काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स निकालती है, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, श्रीलंका में निर्मित देश के पहले तापमान नियंत्रित शीत भंडारण में भारत सरकार ने कितने रुपए की आर्थिक सहायता, आर्थिक सहयोग किया है या आर्थिक राशि जो है प्रदान की है? तो सही आंसर होगा 300 मिलियन रुपये। 300 मिलियन रुपए का जो है यहाँ पे ये आर्थिक सहयोग इसमें किया है भारत सरकार ने, जो कि किसके लिए किया है? श्रीलंका में एक, श्रीलंका का पहला ताप नियंत्रित शीत भंडारण जो है उसका निर्माण किया जा रहा है, उसी के लिए ये जो है राशि भारत ने उपलब्ध करवाई है। शीत भंडारण नाम से वैसे आपको पता चल रहा होगा, मतलब एक जो कोल्ड रूम होते हैं, ठीक है, उसका निर्माण किया जा रहा है और ये देश श्रीलंका का पहला कोल्ड रूम है। इसका उद्देश्य है जो खाद्य सामग्री वगैरह होती है उसको सुरक्षित रखने के लिए ही इनका निर्माण किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर। हाल ही सोलहवीं कनाडा भारत संयुक्त काउंटर टेररिज्म बैठक 2019 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सही आंसर होगा ओटावा। इस बार इस बैठक का होस्ट किसने किया है? ओटावा जो है इसके द्वारा इसको होस्ट किया यहाँ पे, ठीक है। तो ये कनाडा की कैपिटल है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और यहीं पे इस बार जो है इसकी बैठक का आयोजन किया गया है, ठीक है। इसका उद्देश्य आतंकवाद पर रोक लगाना ही इसका मेन मकसद है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद में देखिए कनाडा की जो कैपिटल है वो मैंने बताया आपको ओटावा है, और जो करेंसी है वो है डॉलर, यहाँ की कैनेडियन डॉलर यहाँ की करेंसी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्न में से किस कंपनी को भारत की दूसरी सबसे बड़ी सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी घोषित किया गया है? ठीक है, तो सही आंसर होगा आपका पीएफसी। पीएफसी जो है इसको हाल ही में भारत की दूसरी सबसे बड़ी सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी के रूप में घोषित किया गया है या नॉमिनेट किया है, ठीक है। पीएफसी, पी का मतलब होता है यहाँ पे पावर, एफ मीन्स होता है फाइनेंस और सी मीन्स होता है कॉफ, यानी कि पावर फाइनेंस कॉर्प ये कंपनी है और इसी को जो है ये दूसरी सबसे बड़ी गवर्नमेंट कंपनी के रूप में घोषित किया गया है, ठीक है। पहली कौन है फिर यहाँ पे? दूसरी तो हमने बात की, लेकिन पहली भी आप ध्यान रखना है, एसबीआई जो है पहली है गवर्नमेंट स्वामित्व वाली कंपनी और दूसरी है यहाँ पे एफ पी एफ सी, ठीक है। दोनों नाम आप ध्यान रखिएगा, जिसके ओनर है सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। यहाँ पे पी एफ सी की मैं बात करूँ तो इसका जो है स्थापना हुआ था 1986 में और इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली के अंदर, ठीक है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही खबरों में रहा भोंगा क्या है? भोंगा देखिए एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो रिसेंटली लॉन्च किया गया है और ये एक मतलब कि पड़ोसी देशों के लिए मकसद, सॉरी पड़ोसी जो होते हैं हमारे, ठीक है, उनके उनसे कनेक्ट होने के लिए ही ये एप्लीकेशन लॉन्च किया है। यानी कि अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो आप अपने पड़ोसियों से ऑफलाइन बिना इंटरनेट के उनसे कनेक्ट रह सकते हैं, उनसे मैंने उनको मैसेज भेज सकते हैं, उनको फ़ोटो जो भी वगैरह है वो भेज सकते हैं, ठीक है, इस ऐप से।
एक किलोमीटर का दायरा इसको जो है दिया गया है। ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से किसने सुल्तान अजलन शाह कप 2019 जीता है? सही आंसर होगा दक्षिणी कोरिया। देखिए फाइनल खेला गया था दक्षिणी कोरिया वर्सेज इंडिया, ये फाइनल खेला गया था जिसमें विनर कौन रहा है? दक्षिणी कोरिया इसमें विनर रहा है, ठीक है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, काफ़ी बार पूछा गया है कि जो सुल्तान अजलन शाह कप है वो किस खेल में दिया जाता है, किस खेल से संबंधित है। ऑप्शन में क्रिकेट, हॉकी, टू काफ़ी सारे जो है आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका हॉकी। देखिए हॉकी की जो गेम होता है उसी के लिए ये कप दिया जाता है और ये वार्षिक एक टूर्नामेंट होती है, ठीक है, जिसका आयोजन मलेशिया में किया जाता है, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी 1983 में इसकी शुरुआत हुई थी। उस टाइम ये जो है द्विवार्षिक कप था, लेकिन कुछ साल बाद इसको वार्षिक रूप में खेला जाने लगा था, ठीक है। यहाँ पे सर्वाधिक विनर की मैं बात करता हूँ इस कप की, तो सर्वाधिक विनर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा बार ये 10 बार ये कप जीता है, ठीक है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन का आंसर होगा दक्षिण कोरिया और उपविजेता इसमें भारत रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आगामी विधानसभा चुनाव में किस विधानसभा सीट पर ईवीएम की जगह मतदान के लिए बैलेट पेपर का उपयोग किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे सही आंसर होगा निजामाबाद। निजामाबाद में देखिए ईवीएम जो मशीन होती है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है, इसकी जगह यहाँ पे बैलेट पेपर का उपयोग किया जाएगा आगामी विधानसभा चुनाव में, ठीक है। ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ऐसा क्यों होने वाला है तो आपको बता दें, देखिए जो निजामाबाद है तेलंगाना में, इस पोलिंग बूथ पर एक सौ पिचासी उम्मीदवार या प्रत्याशी खड़े हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको बता दें कि एक ईवीएम के अंदर, एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के अंदर कितने प्रत्याशियों के नाम आ सकते हैं? 16 प्रत्याशियों के नाम आ सकते हैं। एक नियम यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा लागू है कि एक पोलिंग बूथ पर केवल 4 ईवीएम आप यूज कर सकते हैं। अगर 4 ईवीएम यूज करेंगे तो एक ईवीएम के अंदर 16 प्रत्याशी के नाम आ सकते हैं, तो 4 के अंदर कितने आ जाएंगे? सोलह चक्कू चौंसठ प्रत्याशियों के नाम आ सकते हैं। जबकि यहाँ पे प्रत्याशी कितने खड़े हुए हैं? 185 खड़े हुए हैं। तो यही वजह है कि यहाँ पे ईवीएम का उपयोग ना करके बैलेट पेपर का उपयोग किया जा रहा है। ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आज का क्विज है आपके लिए, इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आप। तो क्वेश्चन है कि एक जिला एक उत्पाद योजना किस राज्य की है या किसने शुरू की है? जो भी आंसर है आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आप आंसर नहीं लिखते हैं, काफ़ी कम कमेंट आते हैं, व्यूअर्स व्यू होते हैं उसके कंपेरिजन में, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।